Hello my YouTube family, कैसे हो आप सब लोग? I hope बहुत ही अच्छे होंगे। तो सबसे पहले आप सभी को ganesh chaturthi की बहुत बहुत शुभकामनाएं और तीजा की भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। एक्चुअली मैं ना आज बनाने वाली हूँ बप्पा के लिए भोग, और भोग में मैं सोच रही हूँ कि मोदक और लड्डू तो सभी बनाते हैं, मैं बनाती हूँ उनके लिए मावा गुजिया। तो यहाँ पे मैं तैयारी कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले लिया है डेढ़ कटोरी मैदा, उसमें मैंने दो से दो से तीन चम्मच डाला है घी मोयन के लिए, और हम अच्छे से मोयन को मिक्स करेंगे। बहुत ही ईजी और सिंपल रेसिपी है, बता रही हूँ मैं, जो हम लोग जो एक्चुअली हमारे घर पे बनती है, मतलब मेरी मम्मी इसी तरीके से बनाती थी। और मोयन अच्छे से देना है हमको, और आप देख सकते हैं जब इस तरीके से ऐसे बंधने लगे ना मुट्ठी में, तो आप समझ जाइए कि आपका मोयन अच्छे से हो गया है। उसके बाद हम लोग थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक सॉफ्ट आटा लगाएंगे, ना ज़्यादा टाइट ना ज़्यादा सॉफ्ट, मीडियम जैसे रोटी के लिए लगाते हैं उस तरीके से हम लोग यहाँ पे आटा लगा लेंगे। और आटा लगाने के बाद ना हम लोग इसको रख देंगे थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए, और जब तक हमारा आटा रेस्ट कर लेगा तब तक हम लोग आगे की प्रिपरेशन करेंगे। और आप सभी लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों ने क्या क्या बनाया बप्पा के भोग के लिए। मैंने तो यहाँ पे gujiya बनाई है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे करेंगे नेक्स्ट प्रोसेस। तो शक्कर लेंगे यहाँ पे दो से तीन कप, जितना भी आपको मीठा चाहिए, कम या ज़्यादा अगर आप लोग पसंद करते हो ना तो उस हिसाब से ले लेना। मैंने तीन कप शक्कर लिया, आप लोग चाहो तो गुड़ से भी बना सकते हो, बहुत टेस्टी बनता है। और मेरी मम्मी ना साथ में शक्कर के ये थोड़ी सी सौंफ और थोड़ी सी काली मिर्च ये सब पीस के बनाती थी ना, तो इससे जो टेस्ट है ना वो और ज़्यादा इन्हेंस होता है। और साथ में मैंने तीन से चार इलायची डाली है। आप लोग को अगर पसंद नहीं है तो आप लोग स्किप भी कर सकते हो, बट अगर ये वाला इस तरीके से बनाओगे ना तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है gujiya में, बहुत ही ज़्यादा अच्छा। और यहाँ पे देखिए हमारी जो शक्कर है वो भी पिस गई है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। तो यहाँ पे ना मैं gujiya में डालूंगी जो मावा की स्टफिंग है ना, उसमें मैं थोड़ा सा बेसन डालने वाली हूँ। तो सबसे पहले ना मैं बेसन को अच्छे से भून लूँगी। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच घी डाला। ये घर का घी है ना, तो नीचे थोड़ा सा सा जम गया है, वो गंदा नहीं है, बस नीचे थोड़ा सा जम गया है। ज़्यादा पक जाता है ना तो उसके कुछ कुछ कण जो होते हैं ना वो रह जाते हैं। उसके बाद हम बेसन को तब तक भूनेंगे जब तक कि वो अच्छे से लाल नहीं हो जाता है। इसका एक प्रोसेस और है कि जैसे हम लोग बेसन का आटा लगा के उसकी पूड़ी गूँथ लेते हैं, सॉरी आटा गूँथ लेते हैं, उसके बाद फिर हम लोग पूड़ियाँ बना के मिक्सर में पीस लेते हैं, उस तरीके से भी आप बना सकते हो। फिर उसको घी में अच्छा भून लो, बट उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, इसलिए मैं ये शॉर्टकट वाला तरीका अपना रही हूँ। और यहाँ पे जो हमारा बेसन आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से पक गया है। अब हम इसको एक कटोरी में निकाल लेंगे। और ये, और मैं आप लोगों से बोलना चाहूँगी कि अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर क्या होगा जो मेरे नए वीडियोस आएंगे ना उसका आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा।
आइकन को भी ज़रूर प्रेस करिएगा, उससे
उसके बाद इसी पैन में हम लोग लेंगे मावा। यहाँ पे मावा मैंने दो सौ ग्राम लिया है, उसको हम अच्छे से भूनेंगे। इसको हमको रेड नहीं करना है, बस इसको अच्छे से मेल्ट कर लेना है और तब तक भूनना है जब तक कि थोड़ा सा कलर चेंज ना हो जाए। पूरा कलर चेंज नहीं करना है, बस मेल्ट होने तक हमको इसको भूनना है। देख सकते हैं आप लोग इस तरीके से, इसको लाल नहीं करना है बिल्कुल भी, बस थोड़ा सा भून लेंगे ना तो क्या होगा, थोड़ा ये फ्रेश भी हो जाएगा और सॉफ्ट हो जाएगा, तो हमें स्टफिंग करने में ईजी होगा। अब इसी मावे में हम लोग जो हमने बेसन भून के रखा है ना वो भी इसमें ऐड कर देंगे।
और आप लोग मुझे कमेंट करके भी बताना कि gujiya किस किसको पसंद है। मेरी मम्मी तो ऐसे ही बनाती हैं, तो मैं सोचा चलो आप लोग के साथ भी शेयर करती हूँ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और अगर आप लोग चाहो ना तो सिर्फ ये बेसन, जैसे मगज के लड्डू बनते हैं ना, तो सेम बेसन की भी gujiya बना सकते हो, वो भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आप लोग चाहते हो कि मैं वो रेसिपी शेयर करूँ तो आप लोग मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। वो भी बहुत टेस्टी लगती है। पहले गाँव में बनती थी इस तरीके की gujiya, क्योंकि पहले हर कोई mawa अफोर्ड नहीं कर पाता था ना, तो पहले गाँव में ऐसे ही gujiya बनते थे। और यहाँ पे देखिए ये दोनों चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स हो गई हैं, कलर भी बहुत ही प्यारा लग रहा है। और इसको अब हम लोग ना उतार लेंगे, ये ऑलमोस्ट हो गया है, इसको हम लोग उतार लेंगे। थोड़ा सा इसको ठंडा हो जाने देंगे, पूरा ठंडा भी नहीं होने देना, बट थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे। उसके बाद हम लोग इसमें थोड़े से मसाले और ड्राई फ्रूट्स वगैरह ऐड करेंगे। ड्राई फ्रूट्स मैंने एक्चुअली उस दिन जब मेवा पाक बनाया था, लाइव लाइव लिया था मैंने, तभी बना के रख लिया था ना, तो वो रखा हुआ था और उसको मैंने फ्रिज में रख दिया था, थोड़ा सा एक्स्ट्रा बन गया था। तो इसमें ना सारे ड्राई फ्रूट्स है, काजू, बादाम, पिस्ता, किशमिश, गरी, सब कुछ है इसमें। तो हमने ये सारी चीज़ें ऐड कर दी हैं इसमें, और साथ में ही शक्कर जो हमने पीस के रखी थी ना वो भी ऐड कर दी है। इसके आप मोदक भी बना सकते हो स्टफिंग वाले। ये स्टफिंग जैसे आपने बना के रख ली है ना, अब इसके मोदक भी बना सकते हो आप लोग सेम इसी तरीके से, mawa वाले, बहुत ही टेस्टी लगता है। और मैं यहाँ पे अब सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर दूंगी ताकि शक्कर वगैरह सब अच्छे से मिक्स हो जाए। और यहाँ पे देखिए हमारा जो स्टफिंग है वो बिल्कुल तैयार है, mawa वाली, mawa और बेसन की। उसके बाद जो हमने आटा लगा के रखा था वो भी अच्छे से रेस्ट कर चुका है। अब हम बनाते हैं gujiya. एक्चुअली क्या है ना, जहाँ पे मैं रहती हूँ हैदराबाद में ना, यहाँ पे जो gujiya मेकर होता है ना वो प्लास्टिक वाला या कोई सा भी ना मिलता नहीं है। तो मुझे जैसे तैसे एक मिला था, लेकिन उसमें ना प्रॉपर gujiya बनती नहीं। जैसे हमारे घरों में, मतलब जहाँ से मैं हूँ वहाँ पे ना मतलब हर तरीके के मिल जाते थे, यहाँ पे बिल्कुल भी ऑप्शन नहीं था। और क्या होता है, बहुत से लोग यहाँ पे समझते भी नहीं हैं। और मुझे एकदम से बनाना था तो मैं ऑनलाइन भी नहीं मंगा पाई, लेकिन मैं अब नेक्स्ट टाइम ना ऑनलाइन मंगाऊंगी और थोड़ा सा अलग वाला लेकर आऊँगी। आप देख सकते हैं ये इस तरीके का है। और जो हमारे यहाँ पे मिलता है ना उसमें सिर्फ एक ही हिस्सा रहता है जहाँ पे बस कट करके डायरेक्ट निकाल दो, लेकिन इसमें दो हिस्से हैं, एक डिज़ाइन का और एक अलग से। तो मतलब बहुत दिक्कत हो रही थी, बट फिर भी मैंने बना लिए gujiya जैसे तैसे। और यहाँ पे हमने एक पतली सी रोटी बेल ली है, ना ज़्यादा पतली ना ज़्यादा मोटी, और उसको हमने इस पर रख दिया है मोल्ड के ऊपर। और अगर अगल मतलब साइड साइड में हमने एजिस में पानी लगा दिया है ताकि जो जब हम लोग इसको पैक करें ना तो ये ओपन ना हो। उसके बाद स्टफिंग इसमें हम लोग भर देंगे mawa और बेसन की। आप लोग को जितनी चाहिए आप लोग उतनी भर सकते हो, अगर आप लोग कम भरना चाहते हो तो कम भर सकते हो, लेकिन अगर आप लोग ज़्यादा भरोगे ना तो खाने में बहुत अच्छा लगेगा। और इस तरीके से हम इसको अब दबा देंगे। आप देख सकते हैं ये जो ऊपर वाला एक्स्ट्रा हिस्सा है ना इसका, इसकी वजह से ना कुछ कुछ ना gujiya मेरी ना खुल गई थी, बन नहीं रही थी प्रॉपर, बट फिर भी मैंने जैसे तैसे भोग के लिए तो कंप्लीट कर ही ली थी, क्योंकि मेन मुझे भोग लगाना था बप्पा का। तो मैंने सोचा चलो जितनी बन रही है उतनी बन जाए, फिर मैं दूसरा मंगाऊंगी और मैं उससे बनाऊंगी। और इसको ना जो स्टफिंग हमने बनाई है उसको आप एक दो दिन फ्रिज में रख सकते हो स्टोर करके, ख़राब नहीं होगी। आप देख सकते हैं इसके जो ऊपर वाला हिस्सा है ना वो भी इसमें ऐड है। मैंने इसलिए नहीं निकाला क्योंकि ये ना खुलने का डर लग रहा था मुझे, तो मैंने कहा चलो रहने देते हैं, ऐसे ही फ्राई कर लेंगे हम लोग।
उसके बाद देखिए दूसरी भी हम इसी तरीके से बना लेंगे, एक रोटी बेल लेंगे नॉर्मल, उसमें एजेस में लगा देंगे पानी और बस ये हमारी दूसरी gujiya भी बन के तैयार है। इसी तरीके से मैंने चार से पाँच gujiya बनाई थी भोग के लिए सिर्फ, क्योंकि लेट भी हो रहा था और मैंने कहा चलो इतनी ही बना लेते हैं अभी, बाकी हम बाद बनाएंगे। आप देख सकते हैं मैंने इसको दोबारा से सील किया क्योंकि क्या हो रहा था ना, ये खुल रहा था और मुझे लग रहा था कि कहीं ऐसा ना हो कि जब हम लोग फ्राई करें तो पूरा खुल जाए। उससे क्या होता है, एक तो ये भी ख़राब होगा, प्लस जो हमारा ऑयल है ना वो भी पूरा ख़राब होगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने सिर्फ पाँच ही gujiya भी बनाई हैं और आपको भी दिखा दिया है कि किस तरीके से बनाना है, बाकी फिर मैं बाद में बनाऊँगी। और हम लोग इसको फ्राई करेंगे। तो ऑयल मैंने पहले ही गर्म होने रख दिया था और इसको फ्राई करना है लो टू मीडियम फ्लेम में ताकि अंदर से भी अच्छे से फ्राई हो जाए, क्योंकि थोड़ी सी थिक रहती है जो रोटी है ना, थोड़ी थिक रहती है। और अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हमको इसको फ्राई करना है। इसको फ्राई करने में कम से कम सात से दस मिनट लगते हैं लो टू मीडियम फ्लेम में। और अगर आप बहुत तेज़ फ्लेम करके इसको फ्राई कर देंगे ना तो ये ऊपर से तो फ्राई हो जाएगी अच्छे से, लेकिन अंदर से बहुत सॉफ्ट सी रह जाती है तो वो मज़ा नहीं आता है। इसलिए इसको लो टू मीडियम फ्लेम में कम से कम सात से दस मिनट के लिए फ्राई करना है धीरे धीरे। और आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताया करो कि आप लोग को ना मेरे वीडियोस कैसे लगते हैं, क्योंकि मतलब आप लोग बताते हो ना तो मोटिवेशन मिलता है, अच्छा लगता है कि अगर आप लोग तारीफ़ करते हो कि आपने अच्छा बनाया है। और देख सकते हैं आप लोग उसका कलर धीरे धीरे चेंज हो रहा है और बहुत ही प्यारा कलर आया। और मैं जो डर रही थी ना कि कहीं ये फट ना जाए, तो कुछ भी नहीं हुआ है, बहुत अच्छे से बन गई हैं। और देखिए यहाँ पे हमारी gujiya जो है वो बन के बिल्कुल तैयार हो गई। अब हम लोग इसको निकाल लेंगे। और यहाँ पे हमारी जो gujiya है वो फ्राई हो गई है। एक्चुअली दो कॉल आ गए ना तो बीच में थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो गया था, लेकिन यहाँ पे देखिए अब हमारी gujiya है वो बन के तैयार हो गई है। तो आप लोग को कैसी लगी मेरी वीडियोस मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, और आप लोग भी ज़रूर से बनाइएगा और मुझे बताइएगा कि आप लोग की gujiya कैसी बनी। और आप लोग अगर बेसन डाल के बनाओगे ना तो ट्रस्ट में गाइस बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी, बहुत ही ज़्यादा। अब हम इसको निकाल लेते हैं प्लेट में। और मेरे पास ना थोड़ा सा सिल्वर जो आता है ना वो रखा हुआ है, उसको मैं सिल्वर वर्क जो आता है अपन लोग मिठाई विठाई में लगाते हैं ना, वो इसमें थोड़ा सा लगा दूंगी, जिससे ये थोड़ा सा देखने में अच्छा लगे। और थोड़ा सा मेरे पास रोज़ पेटल्स रखी हुई थी तो उससे भी मैंने इसको सजा दिया। यहाँ पे मेरी gujiya बनके तैयार है। कैसी लगी आपको मुझे ज़रूर बताइएगा। Thank you.